I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Hello दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, हमारे पास में मारुति सुजुकी एस्प्रेसो कार है, वाइट कलर की है और इस गाड़ी के अंदर भाई सारी लेटेस्ट ऐसे इंस्टॉल की गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे में ABS guard, front chrome grille और roof rail, seat covers, camera, ये सारी चीज़ें इसके अंदर इंस्टॉल की गई है, जिसका सारा रिव्यू आपको इस वीडियो में मिलने वाला भाई। तो वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा मेरे साथ।
दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, हमारे पास में 2021 मॉडल Maruti Suzuki Spresso car है और इस गाड़ी के अंदर सारी लेटेस्ट एसेसरीज डाली गई है भाई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी के फ्रंट लुक की बात करें हम लोग, तो यहाँ पर काफ़ी डिसेंट कंपनी ने आपको हेडलाइट दिया है और यहाँ पर जो बम्पर के पास में जो ग्रिल दिया है काफ़ी डिसेंट लुक के साथ में आता है। यहाँ पर जो ग्रिल है हम लोग ओई ग्रिल डालेंगे इसमें, जो कि फाइव पीस में आपको मिलती है। फॉग लैम्प्स यहाँ पर कंपनी ने प्रोवाइड नहीं किए तो फॉग लैम्प्स भी इसके मिल जाते हैं, DRL fog lamps, normal fog lamps. Front side में जो बम्पर है उसका हम लोगों ने एबीएस गार्ड यहाँ पर डाला है, ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन का। बैक साइड में भी इसका इंस्टॉलेशन किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसकी जो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और फिटमेंट तो बहुत बढ़िया यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है, बीच में एस्प्रेसो की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है इस एबीएस गार्ड के ऊपर। लाइट वेट है और सब में अच्छी बात है कि इसका कलर वगैरह फैड नहीं होता, आपकी गाड़ी अगर धूप वगैरह में खड़ी रहती है। यहाँ पर एस्प्रेसो लिखा हुआ है, फ्रंट साइड से आपकी गाड़ी के बम्पर को प्रोटेक्ट करके भी रखता है और ये भाई इलीगल भी नहीं है, इलीगल ही है, आप लगा सकते हैं इसको। तो अपनी गाड़ी का फ्रंट लुक और भी ज़्यादा बेटर करने के लिए, स्पोर्टी लुक देने के लिए और फ्रंट गार्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए आप इस एबीएस गार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगता है। और यहाँ आप देखिए नंबर प्लेट भी इसकी जस्ट ऊपर में इंस्टॉल हो गई, तो फुल्ली ये एस्प्रेसो गाड़ी के लिए आपको मार्केट से मिल जाता है। यहाँ आप देखेंगे फिटमेंट भी एकदम नॉब टू नॉब किया गया है, आपको कहीं पर भी गैप देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये प्रॉपर एस्प्रेसो गाड़ी के लिए आपको मिल जाता है। तो यहाँ आप देखेंगे लुक वाइज कितनी बढ़िया गाड़ी लग रही है जब ये इसका इंस्टॉलेशन हो चुका है। और पास से आपको दिखाऊं मैं तो ये बढ़िया चीज़ है, ये आपको फ्रंट और बैक का दोनों का मिलता है। तो चलिए अभी जो हमारे बैक साइड का गार्ड है वो यहाँ पर लगाया गया है, देखिए बैक साइड में भी लगाया गया है। Black and silver combination, exhaust के लिए यहाँ पर सिल्वर फिनिशिंग आपको देखने को मिलती है, प्रॉपर है। और रियर साइड से भी इसका जो लुक आ रहा है बहुत डिसेंट आ रहा है। तो ये दोनों गार्ड यदि आपको चाहिए हो अपनी एस्प्रेसो गाड़ी के लिए तो बिल्कुल हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। यहाँ देखिए फिटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसका फिटमेंट बहुत बढ़िया तरीके से हो जाता है एस्प्रेसो गाड़ी के अंदर और लुकिंग वाइज भी बढ़िया लगता है। तो फ्रंट और रियर गार्ड की आप इस तरीके के अपने एस्प्रेसो गाड़ी को लगवा सकते हैं, इससे लुक तो अच्छा होता ही है, साथ में आपका जो फ्रंट और रियर का जो बम्पर है वो भी प्रोटेक्ट हो जाता है।
चलिए, अभी और भी एसेसरीज इसके अंदर डाली गई हैं। वन बाय वन सारी एसेसरीज़ की जानकारी आपको दूंगा मैं। अभी यहाँ पर बैक लुक देखिए तो डिक्की पूरी ओपन हो जाती है। बढ़िया सी ये गाड़ी है एस्प्रेसो वाइट कलर है। रियर साइड में रिफ्लेक्टर्स भी आते हैं इस गाड़ी के। अभी हम गाड़ी की साइड व्यू की बात करें तो यहाँ पर सब में पहले आप देखेंगे कंपनी वाले व्हील कैप्स डले हुए हैं, जो कि आपको कंपनी से मिलते हैं। मार्केट में जाएंगे तो आपको कलरफुल व्हील कैप्स भी मिल जाते हैं। यहाँ देखिए सुजुकी का लोगो मिलेगा आपको। बढ़िया सा टायर ट्यूबलेस आपको यहाँ पर दिया गया है कंपनी के थ्रू। स्टील व्हील है, ब्लैक कलर के स्टील है। आप चाहे तो उसमें अलॉय व्हील्स भी डाल सकते हैं या फिर आप इसके अंदर ड्यूअल टोन कलर के व्हील कैप्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गाड़ी के साइड व्यू में देखिए डोर्स पे अभी साइड क्लैडिंग का इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। साइड क्लैडिंग लगाना ज़रूरी होता है, ये डोर के प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ देखिए ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है। पूरी गाड़ी का जो थीम है ब्लैक एंड सिल्वर पे ही रख रहे हैं क्योंकि एक्सटीरियर लुक इससे काफ़ी डिसेंट आता है। ऊपर में देखेंगे तो एबीएस क्वालिटी का यहाँ पर डोर वाइजर लगाया गया है, एस्प्रेसो उसके ऊपर लिखा हुआ है और प्रॉपर है, लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगता है। तो ये चीज़ भाई एस्प्रेसो गाड़ी के लिए बहुत बेहतरीन होती है। आप अपनी गाड़ी को डेकोरेट करने के लिए ये सारा सामान लगा सकते हैं जो कि यूज़फुल भी है। ऊपर में रूफ में यहाँ पर देखिए रूफ रेल डाला गया है, black and silver combination proper है और लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगता है। तो देखिए इसकी जो क्वालिटी है बड़ी ही अच्छी है। तो आप भी अपनी एस्प्रेसो गाड़ी के लिए ये रूफ रेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि पूरा जो थीम है एक्सटीरियर का ब्लैक एंड सिल्वर पर रखा है, तो सारा कॉम्बिनेशन ये आपको मिल जाता है मार्केट से। तो अभी साइड क्लैडिंग की जैसे मैं बात कर रहा था, रियर साइड में थ्री एम टेप रहता है, उसकी मदद से इसको चिपकाना होता है। तो देखिए इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी के अंदर ये साइड क्लैडिंग इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी जो साइड क्लैडिंग है इसको और पास से मैं दिखाऊं तो देखिए अभी इंस्टॉल होने के बाद में ये डोर को प्रोटेक्ट तो करके ही रखेगा, साथ में लुक वाइज कितना बढ़िया लगता है। ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है और प्रॉपर एस्प्रेसो गाड़ी के लिए मिलता है। देखिए यहाँ पर एस्प्रेसो लिखा हुआ भी आता है, तो लुकिंग वाइज बढ़िया चीज़ है भाई। दोनों साइड के लिए आपको ये मिल जाते हैं, चारों डोर्स के लिए चार पीस आपको मिलते हैं और इससे गाड़ी का जो लुक है वो और भी बेहतरीन हो जाता है। तो देखिए हमारी गाड़ी की एक्सटीरियर एसेसरीज ऑलमोस्ट सारी लग चुकी है। अब जो फ्रंट लुक को और बेहतर बनाने के लिए यहाँ पर मैंने जैसे आपको बताया था ओई ग्रिल इसे कहा जाता है। ये फाइव पीस में आपको मिलते हैं, क्रोम फिनिशिंग के साथ में आते हैं और इसे इंस्टॉल करना बहुत ईजी है। देखिए पीछे साइड में थ्री एम टेप है, रेड वाला टेप आप निकालिए और उसको चिपका दीजिए, ये इंस्टॉल हो जाता है और फ्रंट लुक और भी बेहतरीन बना देता है। तो देखिए यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। ये जो पाँच पीस है, पाँच कप आपको मिलते हैं और यहाँ पर देखिए इस जगह पर इसका इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो आपकी गाड़ी में भी अगर देखिए नहीं लगा हुआ तो आप लगा सकते हैं। अभी देखिए ये इंस्टॉल होने के बाद में जो फ्रंट लुक आता है ग्रिल के बाद लगने के बाद में वो बहुत बेहतरीन हो जाता है। तो ये चीज़ है, छोटी मोटी चीज़ें है, लेकिन गाड़ी को बहुत ही बढ़िया लुक दे देती है। तो इसको आप खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए एक पीस अभी लगाया है हमने और लुक कितना बढ़िया हो गया है। तो आप भी अपनी गाड़ी को थोड़ा मॉडिफाई करवाना चाह रहे हैं तो ये ग्रिल को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐसे आपको पाँच पीस मिलते हैं और इसे लगाना भी ईजी हो जाता है। तो भाई ये चीज़ भी आपको चाहिए तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इससे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। और एस्प्रेसो गाड़ी के लिए और भी चीज़ें हैं, अभी हम लोग को वन बाय वन उसके बारे में भी जानेंगे। तो देखिए फ्रंट लुक देखिए, जैसे ही ये वही ग्रिल हमारा यहाँ पर इंस्टॉल हुआ है, सामने से एकदम बहुत बढ़िया लुक आपको देखने को मिल जाएगा। अब गाड़ी के इंटीरियर में हम लोग चलेंगे, इंटीरियर में देखेंगे कि इंटीरियर में आपको क्या क्या चीज़ मिल जाती है इस गाड़ी से रिलेटेड। तो ब्लैक कलर का फुल फुल्ली ब्लैक कलर का आपको डैशबोर्ड कंपनी प्रोवाइड करती है इसके अंदर। यहाँ हम बात करें तो ये देखिए, ये जो वेरिएंट है V X I plus variant है, तो यहाँ पर आपको स्टीयरिंग कंट्रोल बटन्स मिल जाते हैं। टच स्क्रीन कंपनी वाला यहाँ पर आपको मिल जाता है, लेकिन इस गाड़ी के बैक साइड में रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है। तो हम लोग इसके अंदर रियर साइड में रिवर्स पार्किंग कैमरा इंस्टॉल करेंगे एच डी एल ई डी वाला, और उसका जो व्यू आपको कंपनी वाले स्क्रीन पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमारे गणेश जी विराजमान हैं और नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर कंपनी वाले फुट मैट आपको डाल के दिए गए हैं कंपनी से। आप चाहे तो सेवेंटी मैट्स डाल सकते हैं, इस गाड़ी के लिए मिलता है। यहाँ पर हैंड ब्रेक के पास में हैंड रेस्ट नहीं दिया है तो हमारे पास में वुडन से बना हुआ हैंड रेस्ट है, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अभी देखिए जो मेरे हाथ में है इसे कैमरा अडेप्टर कहा जाता है। आपकी गाड़ी के अंदर यदि टच स्क्रीन लगा हुआ है कंपनी वाला और आप पीछे कैमरा इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको इस अडेप्टर की ज़रूरत होगी। ये अडेप्टर कैमरा से अटैच होता है, देन उसके बाद में स्क्रीन जो कंपनी वाला स्क्रीन है उसमें आपको व्यू मिलता है। तो कैमरा इंस्टॉल करने के लिए आपको अडेप्टर की भी ज़रूरत पड़ेगी। ये हमारा H D night vision camera है, एलईडी के साथ में आपको मिलेगा। पीछे में ड्रिल करके इसको इंस्टॉल करेंगे और जैसे कि मैंने बताया कि जो टच स्क्रीन है उसमें अडेप्टर कनेक्ट करने के बाद ही आपको स्क्रीन के अंदर व्यू देखने को मिलेगा। तो वीडियो में बने रहिए, आखिरी में मैं आपको उसका इंस्टॉलेशन और उसका व्यू भी बताऊंगा किस तरीके से टच स्क्रीन में आपको देखने को मिलेगा कैमरा का व्यू। यहाँ आप देखें फुल्ली बकेट सीट कवर्स यहाँ पर इंस्टॉल किए गए, नापा लेदर है। फिनिशिंग आप देख सकते हैं ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन है, रेड स्ट्रेचिंग के साथ में मिलेगा। लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगते हैं। और हमारी जो गाड़ी का इंटीरियर है फुल्ली ब्लैक है तो उस पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। फिटमेंट आप देख सकते हैं काफ़ी डिसेंट है इसका फिटमेंट, फुल्ली बकेट है। तो आप भी अपनी एस्प्रेसो गाड़ी के लिए इस तरीके के बकेट सीट कवर्स को प्रेफर कर सकते हैं जो कि लुकिंग वाइज बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो फ्रंट टू सीट में इसका इंस्टॉलेशन हो गया, बैक वाली सीट में भी इंस्टॉलेशन बाकी है, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा कि पूरी सीट इंस्टॉल होने के बाद में अंदर का इंटीरियर किस तरीके से दिखता है इस सारी एसेसरीज में। नीचे में हम देखेंगे तो यहाँ पर ये मैट आपको कंपनी प्रोवाइड करती है, लेकिन इसको इंस्टॉल करने के बाद भी आपके जो मेन कारपेट एरिया है उसके अंदर बहुत सारी डस्टिंग की इशू होता है। तो आप चाहे तो इसके अंदर फ्लोर लैमिनेशन करवा लीजिए या फिर seven D mats, four D mat आप डलवा लीजिए, तो उससे आपका गाड़ी का जो कारपेट एरिया है वो हमेशा के लिए प्रोटेक्ट रहेगा। अभी हम लोग गाड़ी के बैक साइड में चलेंगे और एक एसेसरीज जो हमारी छूट गई थी वो है इस गाड़ी का स्पॉइलर।
यहाँ आप देखेंगे वाइट कलर का है, एबीएस क्वालिटी का है। और सब में अच्छी बात है कि यहाँ देखिए इसमें एलईडी लगा हुआ है। जब भी गाड़ी का ब्रेक दबाएंगे आप तो यहाँ पर आपको एलईडी ऑन होते हुए मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं जो एलईडी है स्लिम है और काफ़ी डिसेंट लुक के साथ में आता है। इंस्टॉल करना बहुत ईजी होता है। गाड़ी के साइड में क्लिप की मदद से इसको होल्ड किया जाता है और रियर साइड के टेल लाइट के साथ में इसका कनेक्शन दिया जाता है एलईडी का। तो जब भी आप गाड़ी का ब्रेक दबाएंगे तो ये एलईडी इसका ऑन हो जाएगा। तो ये भी चीज़ आपको मार्केट से मिल जाती है। और देखिए ये सारी एक्सटीरियर एसेसरीज लगने के बाद में जो गाड़ी का लुक आता है बहुत ही प्यारा हो जाता है। तो आप भी अपनी एस्प्रेसो गाड़ी को डेकोरेट करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं तो इस तरीके की सभी एसेसरीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपको इसमें पसंद आती हैं। अभी गाड़ी के इंटीरियर में हम लोग वापस चलेंगे और एक नई चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा वो है इस गाड़ी का स्टीयरिंग कवर। स्ट्रेचेबल वाला है, फुल्ली लेदर है, ग्रिप के साथ में मिलता है और ये बहुत बढ़िया चीज़ है भाई। गाड़ी का जो हमारा इंटीरियर है वो रेड एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन हम लोग किया, रेड स्ट्रेचिंग। तो इस स्टीयरिंग कवर पे भी देखिए हमारे पास जो धागा है वो रेड कलर का स्ट्रेचिंग के साथ में सिलाई करके लगाया जाएगा और बहुत बढ़िया इसका लुक आएगा। जैसे कि मैंने आपसे कहा था रिवर्स पार्किंग कैमरा का यहाँ पर इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो चुका है। एलईडी इसमें ऑन हो रहे हैं। जब भी गाड़ी का गियर रिवर्स गियर आप लगाएंगे तो आपको इस तरीके से आपके कंपनी वाले टच स्क्रीन में व्यू देखने को मिल जाएगा। तो आप भी अपने गाड़ी के लिए इस तरीके का सेटअप कर सकते हैं। यदि आपका बेस वेरिएंट है उसमें टच स्क्रीन नहीं आया तो आफ्टर मार्केट आपको टच स्क्रीन भी मिल जाता है, कैमरा भी मिल जाता है। लेकिन यदि आपके पास में कंपनी का टच स्क्रीन है और उसमें कैमरा लगवाना चाहते हैं तो अडेप्टर के साथ में ही उसका इंस्टॉलेशन होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा ये टच स्क्रीन यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। गाड़ी के सीट कवर्स की बात करें तो फ्रंट वाला मैंने आपको बता ही दिया था, लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लग रहा है। बैक साइड का व्यू आपको और बता दूँ तो यहाँ देखिए बैक साइड का जो सीट कवर है वो भी यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। तो दोस्तों ये कुछ एसेसरीज थी एस्प्रेसो गाड़ी की। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में दिखाई गई कोई भी एसेसरीज यदि आपको चाहिए हो तो बिल्कुल आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, उसे हम आपको होम डिलीवर करवा देंगे। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.